नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel PAWAN HISTORY CLASSESS में। साथियों, आज हम जानेंगे कि पुर्तगालियों ने किस प्रकार से भारत में अपना आगमन किया और किस प्रकार से इन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार किया। हालांकि पुर्तगाली जो थे वो व्यापार के माध्यम से भारत में आए थे, लेकिन यहाँ के क्षेत्रीय राजाओं की आपस में शत्रुता, मतभेद और षड्यंत्र एक दूसरे के प्रति होने के कारण, यानी विद्रोह होने के कारण, इसी का उन्होंने फायदा उठाया और अपने साम्राज्य का विस्तार करना शुरू कर दिया, यानी अपनी शक्ति का विस्तार करना इन्होंने शुरू कर दिया। तो जानते हैं हम पुर्तगालियों के बारे में किस प्रकार से वो भारत में आते हैं। होता क्या है, इससे पहले मेरे प्यारे साथियों, चैनल मेरा नया है, इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। होता क्या है, चौदह सौ तिरपन में घटना घटती है, कुस्तुनतुनिया, कुस्तुनतुनिया का पतन होता है चौदह सौ तिरपन ईस्वी में। जब उसका पतन होता है तो जो तुर्की थे वो यूरोप को जाने वाले रास्ते पर अपना अधिकार कर लेते हैं। अब जब यूरोपियन का अधिकार हो, यानी तुर्कों का अधिकार हो जाता है यूरोप को जाने वाले व्यापारिक मार्ग पर, जो कि स्थल मार्ग था। अब तुर्कों के साथ में कौन जुड़ जाता है? तुर्कों के साथ में वेनिस के व्यापारी भी जुड़ जाते हैं उस मार्ग पर अधिकार करने के लिए, यानी उनका सहयोग करते हैं और रास्ते को अवरुद्ध कर देते हैं। अब पुर्तगाली जो थे वो भारत के साथ अपना एक अधिकार करना चाहते थे व्यापार पर, तो इसके लिए उन्होंने क्या करा, एक पहल की कि भारत की खोज करी जाए, यानी वो वहां से भारत तक किस प्रकार पहुंचे। तो इसमें सबसे पहला कदम जो उठाते हैं पुर्तगाली और स्पेन, ये दो देश थे जो पहला कदम, इन दो देशों के निवासी, दो व्यक्ति विशेष, यानी दो देश हो गए और उनके व्यक्ति विशेष जो कि भारत की खोज करने के लिए निकल पड़ते हैं। अब जब ये निकलते हैं तो दोनों चलते हैं, एक तरफ तो पुर्तगाली, दूसरी तरफ स्पेन वाले। अब दोनों चलते हैं, चलते चलते होता क्या है कि चौदह सौ बानवे ईस्वी में जो स्पेन, स्पेन का, सॉरी स्पेन नहीं, स्पेन का जो निवासी था कोलंबस, ठीक है, कोलंबस ने चौदह सौ बानवे ईस्वी में भारत की जगह अमेरिका की खोज कर ली। कितने? चौदह सौ बानवे ईस्वी में भारत की जगह अमेरिका की खोज कर ली, यानी आना था भारत, पहुंच गए अमेरिका। अब इसके बाद में क्या है, वास्को डी गामा, क्योंकि दोनों साथ निकले थे, तो वास्को डी गामा पहला व्यक्ति था जिसने भारत की खोज की चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। अब पहले भैया भारत था, भाई भारत पहले भी था, लेकिन समस्या क्या थी, किसी भी यूरोपीय देश के द्वारा, वो भी जल मार्ग के, यूरोपीय देशों के द्वारा वो भी जल मार्ग के माध्यम से पहली बार खोजे जाने वाला, यानी समुद्री मार्ग से खोजे जाने वाला भारत। इसलिए कहते हैं कि भारत की खोज चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुई, क्योंकि भारत तो भाई देखो पहले भी था और आज भी है, लेकिन जल मार्ग से जो खोज हुई थी यूरोपीय देश के किसी भी व्यक्ति विशेष, यानी जो कि पुर्तगालियों के द्वारा हुई थी, तो चौदह सौ अट्ठानवे भारत की खोज हुई। लेकिन इसमें भी कौन सा सहयोग था? इसमें भी पुर्तगाली जो कालीकट के समुद्री तट पर पहुंचा था वो भी अपने आप में नहीं पहुंचा था, महमूद, महमूद मसूद के द्वारा, है ना, सॉरी महमूद, आ, क्या कहते हैं, महमूद मसूद बोल रहा था मैं यहां पर, किसके सहयोग से? अब्दुल मजीद के द्वारा, सॉरी अब्दुल मजीद के सहयोग से, उसकी सहायता से ही कालीकट के तट पर वास्को डी गामा पहुंचा था। अब वहां पर पहुंचने के बाद भी वहां का एक हिंदू राजा था, हिंदू राजा की जो उपाधि थी जमोरिन, हिंदू राजा था लेकिन उसका नाम नहीं था, वो केवल नाम का हिंदू राजा था, उसकी उपाधि थी जमोरिन, इसलिए उसे जमोरिन नाम भी, नाम से भी जाना जाता है, उसकी उपाधि थी ये, फिर दोहराता हूं मैं, ठीक है। इसके बाद में ये क्या करता है, वहां पर वो उसका स्वागत करता है, वास्को डी गामा का स्वागत करता है, जमोरिन स्वागत करता है और फिर उससे आज्ञा लेता है। जब भारत से उल्टा जाता है तो आज्ञा ले, तो वो क्या करता है जमोरिन उसे यहां से काली मिर्च और जटी जड़ी बूटियों को ले जाने की आज्ञा दे देता है। जब वो यहां से लेके जाता है, क्योंकि मसाले थे भाई, और मसालों की यूरोप को क्यों जरूरत थी, क्योंकि मीट को बहुत ज्यादा दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए और खाना स्वादिष्ट बनाने के लिए। जब वो यहाँ से ये काली मिर्च और जड़ी बूटियां लेके लेके जाता है तो सारे खर्च को काटने के बाद होता क्या है, उसे साठ गुना मुनाफा मिलता है। अब साठ गुना मुनाफा मिलने के बाद में हम जानते हैं कि फिर किस प्रकार से पुर्तगालियों का आना जाना लगता है और किस प्रकार से फिर वो अपना स्थापित फैक्ट्री भी स्थापित करते हैं और राज्य का विस्तार भी करते हैं। तो होता क्या है, चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कुस्तुनतुनिया का होता है पतन। अब इस पे यूरोप तुर्की कर लेते हैं यूरोप का कब्जा, और जब यूरोप का यूरोप के व्यापारी मार्ग पर कब्जा कर लेते हैं, इनके साथ क्या था, वेनेजुएला के व्यापारी भी लग जाते हैं साथ में। तो होता क्या है, चौदह सौ बानवे में देखो कोलंबस ने अमेरिका की खोज की, क्योंकि दो निकले थे, ठीक है ना, एक स्पेन का एक पुर्तगाली। चलो भारत की खोज कर लेते हैं, लेकिन ये भारत की जगह पहुंच गए अमेरिका, क्योंकि ये स्पेन के थे। और इसके बाद में चौदह सौ अट्ठानवे में पुर्तगाली का कौन था? वास्को डिगामा, ठीक है। वास्को डिगामा ने भी अब्दुल मजीद की सहायता से, जो कि गुजरात, गुजरात का तट था कालीकट, ठीक है ना, इसकी सहायता से कहा प्रथम कालीकट के तट पर प्रवेश किया था। यहाँ का राजा हिंदू था, लेकिन उसकी उपाधि मैंने आपको बताई जमोरिन थी, उसे इसलिए जमोरिन भी कहा जाता था। अब ये करने के बाद में होता क्या है, जब ये यहां पर आए तो समुद्री मार्ग से आए थे, तो इसलिए समुद्री साम्राज्य को क्या कहते हैं, समुद्री साम्राज्य को क्या कहते थे? एस्तादो इंडिया। क्या नाम था? एस्तादो इंडिया के नाम से इसे जाना गया। अब वास्को डिगामा जब चला गया था ना मसाले लेके, तो अब उनमें होड़ सी चालू हो गई, चलो भाई भारत चलते हैं। तो पंद्रह सौ ईस्वी में, पंद्रह सौ ईस्वी में प्रेडो अल्बेयर्स, क्या प्रेडो अल्वेयर्स के नेतृत्व में, यानी अब ये पुर्तगाली था जो कि पंद्रह सौ ईस्वी में प्रेडो नेतृत्व में क्या हुआ, एक जहाजी बेड़ा आया, जहाजी बेड़ा आया था, ठीक है, पंद्रह सौ में एक जहाजी बेड़ा। लेकिन दूसरी बार जब वास्को डिगामा आया तो कब आया था दूसरी बार वास्को डिगामा, फिर लौट के जाने के बाद में पंद्रह सौ दो ईस्वी में ये भारत आया। लेकिन पंद्रह सौ तीन ईस्वी में यहां पर समझना अल्बुकर आया था, प्रेडो अल्वेर के नेतृत्व में जहाजी बेड़ा आया और इस जहाजी बेड़े का नायक बनकर, क्या छोटे यानी भारत में जो छोटे जहाजी बेड़े थे प्रेडो अल्वेर्स के नेतृत्व में आया था, लेकिन नायक बनकर कौन आया था? अल्बुकर, पंद्रह सौ तीन ईस्वी में जब ये यहां पर आया था तो इसने ही पहली बार ये देखा, क्योंकि एक तो अनुमति ले ली, क्षेत्रीय राजाओं की क्या देखी इसने, आपस में भेदभाव है, आपस में विद्रोह है, तो इन्हीं चीजों का फायदा उठाकर इसने क्या किया, क्यों ना अपना राज्य भी स्थापित किया जाए और अपना साम्राज्य और अपनी शक्ति में बढ़ोतरी की जाए। तो अल्बुकर को ने पहली बार, याद रखना, पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री, देखो यहां से संबंधित क्वेश्चन बहुत पूछे गए हैं, वो भी हम बताएंगे कि कोचीन में पहली फैक्ट्री स्थापित की थी, ठीक, पहली फैक्ट्री इनकी कोचीन में थी पुर्तगालियों की, और दूसरी फैक्ट्री जो पंद्रह सौ पांच ईस्वी में थी वो थी कनानूर। कहां पे? कनानूर यानी कन्नूर में।
अब इसके बाद में क्या होता है, Francisco de Almeida, Francisco de Almeida 1505 ईस्वी में, यहां पर एक नजर आप डालना जो कि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है कि प्रथम गवर्नर जनरल बनकर भारत आया था। ये क्वेश्चन पेपरों में बहुत ज्यादा पूछा भी जाता है। फ्रांसिस, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा 1505 ईस्वी में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर जनरल बनकर, गवर्नर जनरल बनकर भारत आया था। इसकी जो नीति थी वो क्या थी? इसकी नीति थी जो भारतीय क्षेत्र में इसको दुर्ग बनाने थे वो सुरक्षा के माध्यम से नहीं बनाने थे। इसका जो मकसद था समुद्री व्यापार को सुरक्षा देना, समुद्र यानी जल मार्ग को सुरक्षित करना, ना कि स्थल मार्ग के द्वारा अपने व्यापार को सुरक्षित, जल मार्ग पर इसकी ज्यादा विशेषकर ध्यान देना था। तो इसलिए इसकी नीति क्या थी? और शांति से व्यापार करना इसकी नीति, इसलिए इसकी नीति शांत जल नीति कहलाई। क्या कहलाई? शांत जल नीति। किसकी थी? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। मेरे प्यारे साथी, वो क्वेश्चन भी पेपरों में पूछा गया है।